उपमंडल गोहर की सपलेड में पानी से भरी बाल्टी में डूबने से एक साल के मासूम की मौत हो गई है ये मासूम अपने जुर्बा भाई के साथ बात्रूम में खेल रहा था इतने में उनकी देखभाल करने वाली दादी बच्चों के लिए दूद लाने रसोई में चली गई जब वह बापिस आई तो एक मासूम पानी की बाल्टी में औंधे मुह गिरा पड़ा था बच्चे को इस हालत में देख पडोसियों की मदद से मासूम को उपचार के लिए सिविल अस्पिताल गोहर ले जाया गया जहां बच्चे को मृत घोशित कर दिया गया घटना बुदवार की है जब दोनों जुड़वा भाई खेल रहे थे जानकारी के मुताबिक दोनों बच्चे अपने दादा दादी के पास रहते हैं जबकि बच्चों के माता पिता नौकरी करते हैं 25 अक्तूबर को दोनों का जनन दिन था हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए गोहर से हरीश चोहान